Hello Friends, तो इस वीडियो में हम One-To-One relationship देखने वाले हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो डिलीशन रूल्स हैं वो भी इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। ठीक है, अगर किसी ने पहली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जाके देख सकता है, उन्हीं वीडियो का कंटिन्यूशन में ही है। पिछली वीडियोज़ में हम यहाँ पे लिस्ट यूज़ कर रहे थे, पर मैंने लिस्ट को हटा के लेजी we stack डाल दिया क्योंकि उसमें कुछ इशू आ रहा था जब मैं दो बटन्स को हॉरिजॉन्टली यूज़ कर रहा था। ठीक है, तो इसके अलावा हमने दो स्क्रीन्स और बनाई हैं खाली टाइम को सेव करने के लिए, इनका हम देखेंगे यूज़ बाद में। ठीक है, इससे पहले हमें क्या करना है, सेम जो पहले यूज़र था, हम यूज़र के साथ एक फ़ोन करके एक एंटिटी भी बना लेते हैं कि यूज़र की फ़ोन के साथ एंट्री होगी। ठीक है, तो फ़ोन में हम लेट से हम एक प्रोवाइडर ले लेते हैं जो कि एक स्ट्रिंग टाइप का है, और प्रोवाइडर के साथ लेट से एक फ़ोन ले लिया जो कि अगेन स्ट्रिंग टाइप का है। ठीक है, तो ये हो गया। अब हमें जो रिलेस फ़ोन यूज़र की रिलेशनशिप्स करनी है वो हमें फ़ोन्स के साथ करनी है, और ये यहाँ पे आ जाएगा फ़ोन, रिवर्स अभी आएगा नहीं, मैं एक बार यहाँ पे दे दूँगा फ़ोन के अंदर तो आ जाएगी। यूज़र की रिलेशनशिप्स हमें करनी है यूज़र से, सॉरी फ़ोन की करनी है हमें यूज़र से, यानी यूज़र अब यहाँ पे रिवर्स आ जाएगा तो हमारी फ़ोन के साथ। अब यहाँ पे हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे अपने आप ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद हमें यहाँ पे रिलेशनशिप बतानी है कैसी है, वन टू वन है, वन टू मैनी है, कौन सी है। तो यहाँ पे जाते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट टू वन ही रहती है तो हम इसे टू वन ही रहने देते हैं। डिलीशन रूल लेट से अभी के लिए हम नो Action करते हैं, one two one by one करके चारों कवर करने वाले हैं। तो हमने नो Action किया, यहाँ पे जाते हैं और क्लास डेफिनेशन में वही मैनुअल नल, और यहाँ पे रिलेशनशिप्स में ही जाओगे तो वही टू वन है और रिवर्स में हमारा फ़ोन्स के साथ रिलेशनशिप है। ठीक है, तो अभी के केस में बस इतना ही करना है। तो अब हमें एडिटर में जाके क्रिएट एन एस ऑब्जेक्ट, ये जो फाइल्स हैं इसकी वो दोनों क्रिएट करनी पड़ेंगी। दोनों के लिए करनी है हमें, फ़ोन और यूज़र के लिए। पर इससे पहले हम इसकी यूज़र की ना डिलीट कर देते हैं, अदरवाइज़ वो डुप्लीकेट हो जाएंगी। हमने डिलीट कर दी। अब एडिटर में जाके हम फाइल्स क्रिएट कर रहे हैं, तो दोनों की फ़ाइल हम क्रिएट कर लेंगे। लेट से हमें बनानी है इसके अंदर अपनी दोनों फाइल्स। ठीक है, ये दोनों फाइल्स क्रिएट हो गई। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, हमें कंटेंट व्यू में जाना है। लेट से हम एक यूज़र सेव कर लेते हैं। तो यूज़र सेव करने के बाद ठीक है, यहाँ पे आ गया। हमने कोई एक एसक्यूलाइट व्यूअर करके हमने ओपन किया है जो इसमें हमें डेटा दिखता रहे। तो हमारा यूज़र के साथ एंट्री बना रहे हैं, तो आईडी लेट से ए एस डी एफ है, नेम में दीपक मैंने डाल दिया, एज में ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव डाल दिया, फ़ोन नंबर में भी कुछ में मैंने रैंडम डाल दिया और एड्रेस में मैंने दिल्ली डाल दिया। मैंने सेव किया तो यहाँ पे मेरा एक दीपक और आईडी और डिलीट और डिटेल्स पे मैंने जो मैं बता रहा था स्क्रीन, वो डिटेल्स पे मैंने एक सिंपल सी स्क्रीन ओपन की है और यहाँ पे प्लस के बटन पे मैं प्रोवाइडर और फ़ोन नंबर यूज़र से पिक करा रहा हूँ, ठीक है। बस ये दो स्क्रीन्स हैं। अब हम यूज़र्स पे जाते हैं दोबारा से, देखते हैं कि यूज़र की एंट्री ऐड हुई कि नहीं। यूज़र की एंट्री ऐड हो गई जिसमें एड्रेस दिल्ली आ गया, ये सब कुछ डिटेल्स आ गई। पर हमारा मेन काम है फ़ोन्स के साथ, क्योंकि हमने यूज़र की रिलेशनशिप बनाई है फ़ोन के साथ। तो यहाँ पे अगर हम जाके देखेंगे तो फ़ोन की एंट्री नल है अभी, ठीक है। तो अभी हमारा यूज़र से रिलेटेड फ़ोन सेव नहीं हुआ है। तो हमें क्या करना है, डिटेल्स पे जाना है। इसका हम कोड दिखा देते हैं कहाँ पे है। तो ये स्क्रीन है यहाँ पे इन्फो व्यू, जिस पे टैप करने पे हम ये जो स्क्रीन है इन्फो व्यू, अब इसके टैप करने पे हमने प्लस का बटन डाला है जहाँ पे ऊपर हम फ़ोन नंबर डाल रहे हैं, ठीक है। अब फ़ोन नंबर डालने पे हमें अपडेट करना है, तो अपडेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वही let phone is equals to में फ़ोन, और हमें कंटेक्स्ट में सेम जो कंटेक्स्ट हमारा ऊपर है वही लिखना है, ठीक है। और फ़ोन, फ़ोन डॉट प्रोवाइडर, जो हम प्रोवाइडर हम दे रहे हैं वो प्रोवाइडर, और phone dot phone is equals to में जो फ़ोन हम टाइप कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सेव हो गया। बट लेट से अगर मैं इसको सेव कर दूं, context sorry phone dot save ना, phone dot sorry context dot save, ठीक है। डू कैच के अंदर डालना पड़ेगा जैसे हम पहले कर रहे हैं, अदरवाइज वो सेव होगा नहीं, ठीक है। डीबग प्रिंट, और हम यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं एरर डॉट लोकलाइज डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे हम ट्राई डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेट से फ़ोन सेव कर रहे हैं, तो फ़ोन डॉट फ़ोन तो यही है, अच्छा सेल्फ डॉट फ़ोन डाल देते हैं यहाँ पे, अदरवाइज़ वो इसको पिक कर रहा है। अब हम यहाँ पे रन करते हैं, तो रन करने के बाद सेम डिटेल्स यहाँ पे आ गई। हम यहाँ डिटेल्स पे जा रहे हैं, हम लेट से एक फ़ोन ऐड कर रहे हैं। लेट से मैंने वोडा ऐड किया और नंबर में मैंने कुछ भी रैंडम डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने नेम कुछ गलत लिख दिया है तो वो इग्नोर कर देना। यूज़र की जगह पे हम यहाँ पे जाते हैं फ़ोन पे, ठीक है। तो फ़ोन पे यहाँ पे चेक करोगे तो मैंने फ़ोन तो आ गया मेरा, प्रोवाइडर भी आ गया, ठीक है, लेकिन यूज़र के साथ रिलेशनशिप हो नहीं पाई। क्यों? कि यूज़र की अगर फ़ोन के साथ है तो फ़ोन की भी यूज़र के साथ होगी, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, यूज़र में डेटा सेव करना है। तो यूज़र में डेटा सेव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे यूज़र लेके आना पड़ेगा। तो यूज़र लाने के लिए हमें पीछे से ही लेके आना पड़ेगा यूज़र, जिस यूज़र पे हमने टैप किया वही यूज़र लाना है।
तो ये यूज़र कहाँ से आएगा, वो आएगा यहाँ से, और यहाँ पे कहाँ से आएगा, ये पीछे से पास करेंगे हम यूज़र। तो यूज़र ये हम यहाँ से पिक करेंगे, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, कंटेंट व्यू में जाएंगे, कंटेंट व्यू में यहाँ पे यूज़र है तो हम यूज़र यहीं से पास करने वाले हैं, क्योंकि यूज़र हम एरे में से ही प्रिंट करा रहे हैं और कुछ हम कुछ कर नहीं रहे। तो लेट से यहाँ पे जाएंगे, ऐड फ़ोन नंबर में जाएंगे, यहाँ पे हमें कुछ करना नहीं है। यहाँ पे ये किया है हमने, फ़ोन नंबर को सेव किया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर देते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें क्या करना है, ये चीज़ यहाँ पे करने के बाद user dot phone, user dot phones is equals to में फ़ोन, ठीक है, फ़ोन। तो ये रिलेशनशिप बन गई हमारी, कुछ नहीं करना हमें। अब बस कंट्रोल आई फॉर्मेट कर दिया, रन कर देते हैं एक बार। तो अब हम चेक करेंगे ना, जब यूज़र क्रिएट करेंगे तो यूज़र के साथ अभी देख लेते हैं पैरेलली सामने से ही। अभी यूज़र के लिए हमें फ़ोन कुछ नहीं आ रहा है, तो हमें डिटेल्स करनी है, सेव ऐड करनी है। लेट से मैंने यहाँ पे एयरटेल किया, ठीक है, और फ़ोन नंबर में लेट से कोई भी रैंडम मैंने डाल दिया। अब मैंने सेव किया तो दोबारा से पेज रिफ़्रेश कर लेते हैं एक बार यहाँ पे। अब यूज़र्स में देखोगे तो मेरी आईडी बन गई और यहाँ पे फ़ोन्स में मेरा टू आ गया, ठीक है। अब आप फ़ोन्स की एंट्री में हमारा पास एक ही था पहले नल, अब हमने एयरटेल सेव किया तो इसने यूज़र्स की एंट्री को एटीन से मैप कर दिया। यहाँ पे यूज़र्स जाओगे तो यहाँ पे यूज़र्स एटीन के साथ मैप हो गया, ठीक है। तो बेसिकली यूज़र्स का फ़ोन के साथ रिलेशनशिप क्रिएट हो गया, ठीक है। One-To-One रिलेशनशिप है, इसमें कुछ आ, मतलब कुछ हार्ड नहीं था इसमें, सिर्फ हमें यूज़र में फ़ोन नंबर पास करना है, इसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक है, सिंपल सी डिटेल्स थी। अब इसमें लेट से हमें डिलीशन रूल्स करने हैं, ठीक है। अभी हमने क्या किया था, अभी हम यहाँ पे चेक करेंगे तो हमने डिलीशन रूल जो सेट किया है वो किया है Nullify नहीं किया हमने, इसके लिए किया है, यहाँ पे जाएंगे नो Action ना, कि अगर मैं यूज़र को डिलीट करूँ तो मेरे पास बुक के सॉरी बुक क्या फ़ोन नंबर पे कुछ इफेक्ट नहीं आना चाहिए, फ़ोन नंबर की एंट्री यहाँ पे पड़ी रहनी चाहिए, ठीक है। तो लेट से मैंने यूज़र को डिलीट किया, अब यूज़र डिलीट हो गया, तो लेट से मैंने रिफ़्रेश किया, मेरे पास यूज़र की देखते हैं यूज़र की तो कोई एंट्री है नहीं, पर फ़ोन देखूंगा ना तो यहाँ पे फ़ोन देखोगे दो एंट्रीज पड़ी हैं, ये एयरटेल पड़ी है और एटीन, ये एटीन यूज़र को पिक कर रहा है लेकिन एटीन यूज़र है ही नहीं, ठीक है। तो ये बेसिकली है नो Action कि अगर मैं इसकी जो जिसके साथ इसके रिलेशनशिप है अगर मैं इसको डिलीट कर दूं तो इस पर कुछ इम्पैक्ट नहीं आने वाला, ये एज it is data को सेव करके रखेगा, ठीक है। तो लेट से अब हमें क्या करना है, एक बार रिलेशनशिप को चेंज कर देते हैं अब हम करने वाले हैं यहाँ से नो Action से लेके Nullify कर देते हैं, ठीक है। तो Nullify में एक बार रन कर लेते हैं। Nullify में क्या होगा ना कि जब यूज़र की डिलीट करूँ एंट्री तो यहाँ पे जो वैल्यू है 18 की जगह पे नल आ जाएगा, ठीक है। लेट से मैं कोई आ, नया यूज़र क्रिएट करता हूँ, Q W E R, name में कुछ भी दीपक दे दिया, एज में 34 दे दिया, फ़ोन नंबर कुछ भी, एड्रेस दिल्ली। अब मैंने सेव डिटेल्स की तो यहाँ पे डिटेल्स सेव हो गई। अब यहाँ पे यूज़र्स में देखोगे तो एक डिटेल आ गई, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, डिटेल्स में जाके फ़ोन में जाके मैंने लेट से प्रोवाइडर में वोडा दे दिया और यहाँ पे फ़ोन नंबर में मैंने कुछ भी दे दिया, ठीक है। अब मैंने सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ फ़ोन नंबर पे जाओगे तो थर्ड एंट्री आ गई है, ठीक है, जो कि हमारी ये यूज़र से मतलब प्रोवाइडर ये था, फ़ोन नंबर ये था, यूज़र नंबर 19। तो यहाँ पे यूज़र पे जाओगे तो 19 सेव है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, यूज़र को डिलीट करना है। तो लेट से मैंने यूज़र को डिलीट कर दिया। अब यूज़र को डिलीट कर दिया, पेज को रिफ़्रेश कर लेते हैं, यूज़र तो डिलीट हो गया, पर लेकिन जो फ़ोन था हमने Nullify सेट किया था, पहले हमने किया था नो Action, जब ये डिलीट हुआ तो उसकी एंट्री इसमें पहले से एग्जिस्ट करती है। Nullify, Nullify में क्या हुआ, यूज़र डिलीट हुआ तो ये भी इसमें वैल्यू नल आ गई, ठीक है। अब थर्ड है Cascade. Cascade, Cascade में क्या होगा कि दोनों डिलीट हो जाएंगे, ठीक है। मैं यूज़र को डिलीट कर रहा हूँ तो उसके साथ जितने भी रिलेशनशिप हैं वो भी डिलीट हो जाएंगी। तो लेट से मैं एक और यूज़र क्रिएट कर लेता हूँ जिसमें मेरी आईडी है जेड एक्स सी वी, कुछ भी यार, लेट से यही है, नेम में दीपक, एज में कुछ भी, फ़ोन नंबर में कुछ भी, और इसमें हमने दिल्ली दे दिया। सेव किया, यहाँ पे आ गया। डिटेल्स में हम फ़ोन नंबर डालने वाले हैं, प्रोवाइडर्स में हम एयरटेल देने वाले हैं और इसमें कुछ भी डालने वाले हैं, ठीक है। सेव किया, देख लेते हैं सेव हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे फ़ोन नंबर सेव हो गया, ठीक है। और यहाँ पे फ़ोन के अंदर जाओगे तो लास्ट वाला सेव हो गया, इसने यूज़र को आईडी ले ली 20। अब मैंने डिलीट कर दिया, ठीक है। अब मैंने यूज़र को डिलीट किया तो यूज़र हट गया यहाँ से। अब मैं फ़ोन के अंदर जा रहा हूँ तो फ़ोन की एंट्री भी डिलीट हो गई, ठीक है। This is the third option cascade. अब हम लास्ट वाला देखने वाले हैं, एक क्या है डिनाई। डिनाई का मतलब ये है कि बस आप उस रिकॉर्ड को डिलीट नहीं कर सकते, डिलीट की परमिशन नहीं है आपको, ठीक है। तो लेट से मैं एक और रिकॉर्ड क्रिएट करता हूँ, ए एस डी एफ, और फ़ोन नंबर में लेट से, सॉरी नेम में दीपक, एज में 34, कुछ भी फ़ोन नंबर में कुछ भी डाल देते हैं, एड्रेस में लेट से दिल्ली। सेव किया मैंने, डिटेल्स में जाके फ़ोन नंबर ऐड करने वाला हूँ, लेट से एयरटेल, फ़ोन नंबर सेव, यहाँ पे गए हम। अब यहाँ पे आप डिलीट देखोगे तो यूज़र्स के अंदर देख रहे हो, यूज़र्स के अंदर फ़ोन की एंट्री है, ठीक है, फ़ोन के अंदर भी यूज़र की एंट्री है 21, ठीक है। लेकिन अब मैं इसको यहाँ पे ना करके लेट से डीबग को एक बार कंसोल को डिलीट वो कर लेते हैं एक बार, ठीक है। अब यहाँ पे डिलीट करते हैं, ठीक है, यहाँ से डिलीट हुआ, ठीक है। पर डिलीट में ये है कि अगर मैंने डिलीट किया है, ट्राई किया है, तो मुझे दोबारा से रिस्पॉन्स फैच करना पड़ेगा। मुझे तो यही लगा क्योंकि वो मेरा कम डिलीट हो जाते हैं आइटम्स, ठीक है। तो items can not be deleted from your phones, ठीक है। तो ये बस मैंने एक प्रिंट स्टेटमेंट डाली है, पिछली वीडियोस में ही डाली थी आई थिंक। तो यहाँ पे डिलीट का, यहाँ पे हम डिलीट कर रहे हैं, तो डिलीट में बस ये लोकलाइज डिस्क्रिप्शन है, ये यहीं से प्रिंट हो रही है। तो अब यहाँ पे जाके एक बार एसक्यूलाइट में देखते हैं कि डेटा डिलीट हुआ है कि नहीं। यूज़र में वही पड़ा है और फ़ोन्स में भी वही पड़ा है, ठीक है। इस, इसका मतलब डेटा डिलीट नहीं हुआ है, मैं डिलीट नहीं कर सकता। मैं दोबारा से एक बार रन करूँगा तो ये डेटा मुझे मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यही है कि डिलीट करने का ट्राई अगर मैं कर रहा हूँ और डिलीट में फेल भी हुआ है किसी रीज़न से, तो वो रिकॉर्ड डिलीट हो जाता है लोकली, तो मुझे वो फैच करना पड़ेगा या फिर मैनुअली रिकॉर्ड में ऐड करना पड़ेगा दोबारा, ठीक है। तो यही थी वीडियो One-To-One relationship और डिलीशन रूल के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम वन टू मैनी पढ़ेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक वाइक कर देना, और ज़्यादा अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।